नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इंडियन डिफेंस अनलैसिस में, जहां हम डिफेंस और विदेश नीती से जुड़ी हर बड़ी ख़बरों का विशलेशन करते हैं। आज की इस वीडियो में हम दो बड़ी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। पहली अपडेट है डिफेंस टेक्नलोजी और अन्टी ड्रोन सिस्टम को लेकर, जिसमें हम इंडिया में अलग-लग तरह के ड्रोन टेकनलोजी और अन्टी ड्रोन सिस्टम के फिल्ड में हुए, ढिसेंट्ली कुछ डिवलप्मेंट की चर्चा करेंगे। दूसरी खबर है Space Technology को लेकर जिसमें हम जानेंगे इंडिया के Space Technology के प्रोग्राम के बारे में साथ में ये भी जानेंगे कि ये टेक्नोलोजी कितनी revolutionary है इंडियान Space and Research के फिल्ड में तो चलिए इसी के साथ सुरू करते हैं इन खबरों का detailed analysis पहली खबर पर बात करते हैं इसराइल की कंपनी Spare UAV और भारत की पारस Aerospace Solution Private Limited के वीच एक Memorandum of Understanding यानि MOU साइन किया गया जिसके अंतरगत इसराइल की कंपनी जुएंटली मिलकर भारत के लिए 9-040 सिस्टम को इंडियन मार्केट में लॉंच करेगा जिसे भविश में Military और Central Forces द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा 9-040 एक Nanotactical Cost Effective Drone सिस्टम है यह भारत के Surveillance Capabilities को बूस्ट करने में मददगार साबित होगा कुछ ऐसी भी रिपोर्ट्स आई है कि Make-In India और आत्म निर्भर भारत पहल के अंतरगत इंडियन आम फोर्सेज के लिए मल्टी रोटर ड्रोन्स को पर्चेस किया जाएगा इन ड्रोन्स की खास बात यह है कि इसे Make-In India और आत्म निर्भर भारत इनिसेटिव के तहत बनाया गया है इन ड्रोन्स में 60% तक स्वदेशी कॉंपोनेंट का इस्तमाल किया गया है साथ ही साथ यह ड्रोन्स इंडियन फोर्सेज के मॉडरनाईजेशन में भी मदद करेंगे इसी से रिलेटेड एक जानकारी यह भी आई है कि रिवोलिशनरी एंटी ड्रोन सिस्टम लाने के लिए अस्त्रेलियन कंपनी ड्रोन सिल्ड ने भारत के M2K Technologies Private Limited के साथ पार्टनरशिप की है और अस्त्रेलियन कंपनी ड्रोन सिल्ड का कहना है कि इंडियन मार्केट के लिए M2K Technologies Private Limited एक strong business partner है और इसी के लिए हम इनके साथ मिलकर भारत के लिए non-state और state-based खतरों से निपटने के लिए anti-drone system को paste करेंगे और जिस तरीके से LSE पर भारत और चीन के बीच सीमा विवाद चल रहा है उसे देखते हुए दुस्मन ड्रोन को काउंटर करने के लिए ये anti-drone टेकनीक काफी काम आएगी अगली खबर आई है space sector से और वो ये है कि भारत की private sector aerospace company by Latrix aerospace satellite को carry करने के लिए space taxi पर काम कर रही है इस space taxi पर small satellites को carry किया जा सकेगा 2023 तक ये satellite को lower earth orbit पर launch करने भी लगेगा इस company के co-founder का कहना है कि ये जो space taxi वाला concept है ये बिलकुल नया है जिसके माध्यम से हम small satellites को अलग-अलग orbit में बिलकुल cost effective तरीके से launch कर सकेगे आज से पहले जितने भी small satellites को launch किया जाता था उसे बड़े satellites launch के लिए wait करना पड़ता था इसलिए small satellites के launch के लिए कोई direct option मौजूद नहीं था और इसी market gap को fill करेगा ये small satellite launcher ये space taxi अपने साथ 100 kg तक के small satellites को launch कर सकता है ये पूरा satellite concept बिलकुल fresh और new है इसके successful होने के बाद भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बन जाएगा जो कि small satellites को भी आसानी से launch कर सकेगा आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like करें ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर करें और अपने विचार comment section में जरूर बताएं नए स्रोतागन सब्सक्राइब करना ना बूले हमारे चैनल से जूड़ी नवीन ज्यानकारी के लिए बेल आइकन को दवाएं साथ ही आप हमें Twitter पर follow कर सकते हैं उसका link description में मौझूद है धन्यवाद जैहिंद